देखिए हम खड़े हैं बागिश्वर धाम सरकार के सामने राम दर्बार के पास ये वही बिल्डिंग है जिसे देखने के लिए करोडो भक्तों की आखे तरस्ती है यही से स्रीबालाजी बागिश्वर धाम सरकार के दर्शन करने के लिए जाना पड़ता है उससे पहले जो आपको पागलो का जन्मानस दिखाई दे रहा है ये सभी स्रीबाला जी के दर्शन करने से पहले 21 परिक्रमा लगाने के लिए एक साथ चल रहे है जो आपको साफ साफ इस फिल्म के जरिये देखने को मिल रहा है जब भी आप बागिश्वरधाम सरकार के दर्शन करने के लिए आओ तब आपको सबसे पहले यही किस परिक्रमा करनी होगी जो कि ये सभी भक्त गन कर रहे हैं ये वही रास्ता है जो स्रीबाला जी बागिश्वरधाम सरकार के चार ओर परिक्रमा करने के लिए बनाए पर पहले बार बागिश्वर धाम सरकार के दरबार आओगे तो आप थोड़ा अचंबित हो सकते हो कि हमारी किस पीस या होनी है उसका नारियल कहा बांदे तो उसके लिए जलसे कि आपको यहाँ दिख रहा होगा कि सभी भक्तों ने यहाँ सामने लगी रेलिंग पर ही अपनी मनो कामना का नारियल बांद रखा है तो आपको बिल्कुल भी इने देख कर कन्फ्यूज नहीं होना है इसी बिल्डिंग में कारियालाई क्रमांक एक पर जाना है और आपको अपनी अरजी के बारे में पूरी जानकारी ले लेना है ताकि आप अपनी पूजा स्रद्दा भाव क को बगेर संकोच के पूर्न तहप पूरी कर सको तो देखिए यह बागिश्वर धाम सरकार स्री बाला जी के चर्नों में जाने का प्रथम रास्ता और इसी के सामने रखा है दुनिया का सबसे तेज वाइफाई जिससे हो जाती है अच्छे अच्छों की पैंडिली या गुर आप पुरानी वीडियो देखोगे तो उसमें आपको यहाँ खाली जगात दिखाई देंगी और यह हम सब का सिद्ध पेट सिरी बागिश्वर धाम तिर्थे स्तर जिसके लिए हमारी आखे तरस्ती है और वो हम आपको आज स्वयम कैमरे से रिकॉर्ड करके सही जानकारी के साथ आपके समक्ष रख रहे हैं और इसके लिए आपका दिल से हमारे इस वीडियो को लाइक देना सेर करना और ऐसी ही मोर वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना यहाँ पर आपको हर जगम मनुकामना वाले नारियर बंदे दिखेंगे और इनकी संक्या आओगे तब आपको पहली बार ऐसी ही दर्शन होंगे जैसी कि हमने आपको आज किस वीडियो में दिखाने की कोसिस किये और यह वही रास्ता है चाहां से आप पहली दपा अपनी आखों से साक्षात स्वयम्भू स्री बाला जी बागिश्वर धाम सरकार गाउग राम गड जिव्य दर्शन करोंगे तो बोलो जय जय स्री राम जय बागिश्वर धाम